Hot news of the week में बात करते हैं Navratna status की। तो जी हाँ, अभी हाल में Navratna status दिया गया है Indian Renewable Development Authority of India को। ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिन्यूएबल एनर्जी पे काम करता है और इसे मिला है Navratna status. उसके अलावा दो और कंपनी को दिया गया है Navratna status. तो चलिए जानते हैं। Navratna status दिया गया है IREDA यानी Indian Renewable Energy Development Association को। IREDA Indian renewable energy पे काम करता है। उसके अलावा Navratna status दिया गया है नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड ऑर्गेनाइजेशन को और उसके अलावा ये दिया गया है HUDCO यानी Housing Urban Development Corporation Limited को। आपने देखा होगा अर्बन सेक्टर में गवर्नमेंट क्वार्टर्स होते हैं जहां जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको एक पार्टिकुलर क्वार्टर दिया जाता है जिसको HUDCO कहा जाता है, जिसके अंतर्गत कम रेंट में अच्छे क्वार्टर्स अवेलेबल कराए जाते हैं। HUDCO ऑर्गेनाइजेशन को अभी हाल में दिया गया है Navratna status. चलिए जानते हैं इसके बारे में। Navratna status क्या है? तो सबसे पहले जानते हैं MSME यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को इंडिया में जो भी पब्लिक सेक्टर कंपनीज हैं उनको तीन भागों में रखा गया है। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो है Maharatna, उसके बाद है Navratna और फिर है मिनी रत्न। ये तीनों ही डिवीजन काफ़ी मायने रखता है। तो आज हम जानते हैं नव-, Navratna status मिलने का फ़ायदा क्या है यानी बेनिफिट क्या है। तो सबसे बड़ा बेनिफिट है कि बिना गवर्नमेंट अप्रूवल के 1000 करोड़ तक आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी कि कोई भी, अ, पेपर वर्क की आवश्यकता नहीं है। 1000 करोड़ रुपए तक आप आराम से इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके अलावा आप चाहें तो कोई भी स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट ले सकते हैं बिना गवर्नमेंट अप्रूवल के, यानी कि आपको कोई अप्रूवल की आवश्यकता नहीं है और आप बहुत सारे प्रोजेक्ट में खुद को एंगेज कर सकते हैं। ये Navratna status किसे दिया गया है? तो देखिए, Navratna status अभी हाल में तीन कंपनीज को दिया गया है। एक है HUDCO, दूसरा है NFL यानी नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड और तीसरा है IREDA यानी Indian Renewable Energy Development Association. IREDA की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है, इसलिए इसे दिया गया है Navratna status. और Navratna status मिलने से इसे बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि वो प्रोजेक्ट ले सकता है, साथ में 1000 करोड़ रुपए तक इन्वेस्टमेंट भी कर सकता है। आगे देखते हैं क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी अगर कोई भी कंपनी Navratna status पाना चाहता है तो सबसे पहले तो वो एक पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, पब्लिक सेक्टर कंपनी होनी चाहिए जो कि मिनी रत्न से संबोधित हो, यानी कि उसे मिनी रत्न की उपाधि मिल चुकी हो। उसके अलावा वो कंपनी का स्कोर रेट बहुत अच्छा होना चाहिए, यानी आउट ऑफ हंड्रेड कम से कम उसे सिक्सटी मार्क्स तो आने चाहिए। और इसका पैरामीटर क्या है, तो सबसे पहला है प्रॉफिट बिफोर डिप्रिशिएशन, यानी कि प्रॉफिट मेकिंग कंपनी होनी चाहिए, मैन पावर कॉस्ट भी होना चाहिए, साथ में नेट प्रॉफिट अच्छी होनी चाहिए। ये है एलिजिबिलिटी। अगर कोई कंपनी Navratna status में आ जाती है तो और भी क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, तो देखिए वो कंपनी सबसे पहले तो मिनी रत्ना होनी चाहिए, स्कोर अच्छे होने चाहिए और सबसे इम्पॉर्टेंट ग्लोबल प्रेजेंस, यानी कि पूरे वर्ल्ड में उसका प्रेजेंस होना चाहिए। यह है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया किसी भी मिनी रत्न कंपनी का Navratna company में कन्वर्ट होने का। IREDA की बात कर लेते हैं क्योंकि ये काफ़ी न्यूज़ में है। IREDA यानी Indian renewable energy development association एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, इसका मतलब ये।